Radhe Radhe बच्चों, मैं हूं हृदय Hcg Institute से। आज बेटा आ, हम लोग करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी साइंस में बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर की जो है ओम्स लॉ तक वीडियो बनी हुई है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका क्या नाम है लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो हम करने जा रहे हैं सेकंड पार्ट, जो कि आज हम पढ़ेंगे बेटा resistance of a system of resistor. सबसे पहले आप ये समझो बेटा कि रेजिस्टेंस या resistor क्या होते हैं। जैसे मान लो आ, हमारे पास कोई कंडक्टर है और उस कंडक्टर में अगर करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है, तो उसे रोकने के लिए एक चिड़िया होती है, जिस चिड़िया का नाम होता है बेटा रेजिस्टेंस, ठीक है। तो रेजिस्टेंस एक्चुअल में क्या काम कर रहा है बेटा, आपके करंट के फ्लो को क्या कर रहा है, रोक रहा है, ठीक है। तो जो हमारे पास सिस्टम ऑफ resistor होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है बेटा resistors in series. ध्यान से देखेंगे, प्यार और मोहब्बत से देखना बेटा ये वाला टॉपिक, क्योंकि ये डेरिवेशन जनरली आपका बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ध्यान से देखेंगे, सीरीज का मतलब क्या होता है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद, यस और नो, ठीक है। तो हम एक सर्किट बनाएंगे, तो ध्यान से देखना बेटा, मैं यहां पर पहले लिख देता हूं कि सर्किट को हम सी के टी आगे यूज करेंगे, ठीक है। तो सर्किट बना लेते हैं। सर्किट किस तरह से बनाएंगे कि भाई हमने क्या काम किया, सीरीज में आर वन एक resistor जोड़ा, तो resistor जो है बेटा वो रेजिस्टेंस बनाने का जो सिंबल होता है वो ये होता है, ठीक है। दूसरा रेजिस्टेंस हमने जोड़ा जिसको हमने बोल दिया are to, और तीसरा रेजिस्टेंस और जोड़ा जिसको बोला हमने आर थ्री. आपकी आपका मन है कि आप चार जोड़ना चाहते हो या दो जोड़ना चाहते हो या सौ जोड़ना चाहते हो, आपका मन है, ठीक है बेटा। ध्यान से देखेंगे, यहां पर मैंने एक बनाई बैटरी, क्या बनाई बेटा, बैटरी। अब जरा प्यार से समझें इस चीज को कि अगर हमारे पास एक बड़ा डंडा और एक छोटा डंडा होगा, आम भाषा में समझ लेते हैं, ठीक है, तो ये होगा हमारे पास सेल। क्या होगा बेटा, सेल। परंतु अगर हम दो या दो से अधिक सेल लगा देते हैं तो हमारी वो बन जाती है मेरे प्यारे बच्चों क्या, बैटरी। यस और नो। जो बड़ा डंडा होगा वो होता है बेटा पॉजिटिव टर्मिनल, जो छोटा होता है वो होता है नेगेटिव टर्मिनल। यस और नो। दूसरी बात क्या होगी मेरे प्यारे बच्चों की जो प्लस होगा वहां से हमारा करंट क्या करता है, फ्लो करता है, निकलता है करंट, और जाते जाते आर वन में भी जाएगा, वो are to में भी जाएगा, आर थ्री में भी जाएगा। और उसके बाद क्या है, यहां पे हमने लगा दिया बेटा एक एमीटर। एमीटर का काम क्या होगा, तो यहां पर लिख देता हूं मैं, एमीटर का काम होगा बेटा to measure the करंट, ए से डिनोट करेंगे हम उसको बेटा। ये क्या काम करता है बेटा, करंट को मेजर करने के लिए काम आता है। इधर साइड का दिख रहा है बेटा। चलिए अब देखो यहां पर हमने क्या किया है, एक लगा दी बेटा छोटी सी चुन्नी सी की। क्या लगाई हमने, की। और की का मतलब क्या होता है कि अगर ये डॉट है तो करंट पास हो रहा है, और अगर डॉट नहीं होगा तो करंट पास नहीं हो रहा होगा हमारे सर्किट में से। ये वाली बात क्लियर हो गई, अच्छे से समझ में आ गई। नाउ अब जरा ध्यान से देखना कि जब करंट फ्लो हो रहा होगा, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंगली हमने पढ़ा था अगर करंट फ्लो हो रहा है तो क्या नाम है, पोटेंशियल डिफरेंस भी होगा, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस are one के लिए हमने बनाया बेटा we one बोल दिया इसको let suppose, और इसके लिए हमने बना दिया क्या बेटा we to, ठीक है बेटा, और इसके लिए हमने बना दिया क्या we three. ये वाली बात क्लियर हो गई, अच्छे समझ में आ गई, ठीक है बेटा। तो ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव, ये वाला नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। करंट ऐसे जा रहा है और नीचे आके इस तरह से जितना करंट निकला उतना ही करंट आया। बहुत अच्छे से क्लियर हो गई। नाउ अब समझो बेटा सारे बच्चे कि resistor in series मतलब हमें टोटल रेजिस्टेंस बताना है इस सर्किट के अंदर का। तो टोटल रेजिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले आप ये देखिए फ्रॉम फ्रॉम ओम्स लॉ, क्या बेटा, फ्रॉम ओम्स लॉ क्या होता था, V is equal to I R होता था, यस और नो। अगर आप देख पा रहे होगे कि भाई आर वन के लिए we one potential difference है या वोल्टेज है, are to के लिए we to है, आर थ्री के लिए we three है, ठीक है। तो अगर मैं ये कहूं कि पूरे सर्किट में वोल्टेज कितना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, V suppose कर लूं, ठीक है। तो V is equal to मैंने क्या मान लिया बेटा, चलो ये तो कोई दिक्कत नहीं है, V is equal to I R, ये तो पहली इक्वेशन डाल दो, ठीक है। और पूरे सर्किट में हमारे पास जो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, we one plus में we two plus में we three, ये मैंने मान ली सेकंड इक्वेशन, कोई दिक्कत, ठीक है। अब इस वाली इक्वेशन से अगर आप देख पा रहे होगे तो V is equal to में I R है, ठीक है। तो मुझे we one की वैल्यू अगर मैं इसमें लगा दूं, we to की वैल्यू इसमें लगा दूं, we three की वैल्यू इसमें लगा दूं, तो मेरे पास टोटल V निकल के आ जाएगा। क्लियर हो रही है वाली बात? तो देखो ध्यान से देखना, we one की वैल्यू क्या होगी, we one. अच्छा यहां पर हर जगह करंट सेम है ना आपका, तो बहुत ध्यान से समझना बेटा चीजों को कि करंट तो हमारा क्या रहेगा बेटा, सेम रहेगा। एम सी क्यू में ये क्वेश्चन बनने वाले हैं, ध्यान रखना। और जो वोल्टेज होगा आपका बेटा वो क्या होगा, हर केस में डिफरेंट होगा। ये आपका बेटा एम सी क्यू में क्वेश्चन बन जाता है, यस और नो। ध्यान से देखेंगे तो V one is equal to क्या हो जाएगा, I, I तो कांस्टेंट है, I तो सेम रहेगा, लेकिन चेंज क्या हो रहा है, आर वन चेंज हो रहा है, तो ये हो जाएगा आर वन. तो V two is equal to क्या हो जाएगा बेटा, I R to, और V three is equal to क्या हो जाएगा, I R three. तो V one, V two, V three की अगर वैल्यूज आप यहां पर लगा दोगे तो आपके पास V निकल के आ जाएगा।
देखिए V is equals to में V one की वैल्यू कितनी है, I R one plus में I R two plus में I R three, ठीक है बेटा। और इस V की वैल्यू क्या है, I R है, तो यहां पे लिख देंगे I R। परंतु क्या पढ़ रहे हैं हम बेटा, सीरीज में पढ़ रहे हैं, तो यहां पर हम छोटा सा S लगा देते हैं ताकि रेजिस्टेंस in series दिखाई दे जाए। क्लियर हो गई वाली बात। बराबर में यहां पर आई है, यहां पर आई है, यहां पर आई है, तो I common ले लूं तो यहां पर क्या बचेगा बेटा, आर वन प्लस में are two plus में आर थ्री. आई से आई कैंसिल हो गया, तो हमारे पास जो फॉर्मूला निकल के आ रहा है वो आ रहा है बेटा आर एस का आर वन प्लस में are two plus में आर थ्री. तो ये आता है बेटा फॉर्मूला रेजिस्टेंस का सीरीज के अंदर। अगर आपसे कहा जाए बेटा फॉर एन रेजिस्टेंस, मान लो इसमें कई सारे रेजिस्टेंस होते तो क्या हो जाएगा फॉर्मूला, आर एस बराबर में क्या हो जाएगा, आर वन प्लस में are two plus में dash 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 R N. तो ये होता है बेटा resistor in series. Clear हो गया, क्या फॉर्मूला निकल के आया हमारे पास, आर एस बराबर में R one plus R two plus R three. Clear हो गई। चौबीस घंटे पबजी खेलते हो क्या तुम?
नहीं सर, नहीं खेलूंगा, ये बोल रहा हूँ।
अच्छा,
नहीं सर, दिन में मेरा पड़ता है दो घंटे का।
चौबीस में से दस घंटे।
सबसे ज्यादा बार ना तुम्हें ही करना है ये, क्योंकि तुम्हारा नाम यहां पर वीडियो में आ रहा है शिवा, ठीक है, तो ये जरूर देखना वीडियो। चलिए बेटा, तो सेकंड है हमारे पास बेटा resistor in parallel, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखेंगे। सबसे पहले तो इसका सर्किट बनाएंगे। सर्किट बेटा मुन्ना भाई वाला मत समझ लेना, सर्किट एक डायग्राम है, कैसे बनाएंगे ध्यान से देखेंगे। देखो सीरीज में हम लोगों ने जो रजिस्टर रखे थे एक के बाद एक के बाद एक के बाद रखे थे, इसमें हम रखेंगे ऊपर नीचे और नीचे और नीचे और नीचे। देखो बेटा किस तरह से रखेंगे, ध्यान से देखना सारे बच्चे कि एक रेजिस्टेंस ये आया हमारे पास, ये एक रेजिस्टेंस हमारे पास ये आया, और एक रेजिस्टेंस हमारे पास ये आया, ठीक है बेटा। और यहां पर हमने क्या लगा दिया बेटा, अमीटर लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर हमने क्या लगा दी बेटा, बैटरी लगा दी, ठीक है। यहां पर हमने की लगा दी जो इसको बंद करेगी या ओपन करेगी, ठीक है। और इसको हमने ऐसे करके जोड़ दिया। करंट हमारा जो यहां से निकलेगा और यहीं पर वापस आ जाएगा। बहुत प्यार से देखेंगे, अगर आई निकला यहां से तो अब यहां पर देखो, यहां पर करंट जो होगा वो बट जाएगा तीन उसमें, और यहां पर लगा देते हैं हम क्या बेटा, एक वोल्ट मीटर, जो वोल्टेज को क्या करेगा, मापेगा। ठीक है, यहाँ प्लस हो गया, यहाँ पर माइनस हो गया, ये आर वन दे दो बेटा, ये are to दे दो और ये आर थ्री दे देते हैं। यस और नो, क्लियर हो रही है चीजें? उसका डायग्राम और उसका डायग्राम बिल्कुल अलग है, ध्यान से देखना सारे बच्चे। तो यहां पर जो करंट है हमारे पास वो जाएगा बेटा I one, और यहां पर जा रहा है बेटा आई टू, और यहां पर जा रहा है बेटा I three. तो उसके मुकाबले, उस वाले डायग्राम के मुकाबले आपको यहां पर क्या अलग दिख रहा है? तो आपको यहां पर दिख रहा है बेटा क्या करंट जो होगा वो क्या होगा बेटा, डिफरेंट होगा, परंतु सबके लिए वोल्टेज तो एक ही है, तो वोल्टेज यहां पर क्या होगा मेरे छोटे बच्चों, सेम होगा। क्लियर हो गई, बहुत अच्छे से समझ में आ गई। चलो इसका भी एक चुन्ना सा डेरिवेशन है वो कर लेते हैं। तो ओम्स लॉ के accordingly V is equal to I R होता है, इसे डाल दो पहली इक्वेशन। लेकिन वहां पर हमने क्या है I one sorry V one V two V three निकाला था, ठीक है। यहां पर आपके पास जो डिफरेंट होगा ना उसको निकालेंगे। तो यहां पर अलग अलग क्या दे रखा है, पहले तो टोटल करंट बताओ, टोटल करंट इसमें आई होगा, ठीक है, तो I one plus में आई टू प्लस में I three, इसको डाल दो बेटा सेकंड इक्वेशन, यस और नो, ठीक है। तो ध्यान से देखना, I one की वैल्यू निकालते हैं। तो देखो यहां पर ये आई है, ये मल्टीप्लाई में नीचे आके क्या हो जाएगा, भाग में आ जाएगा, तो V upon में आर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा ये बताओ। I one है तो यहाँ पे आर वन हो जाएगा। इसी प्रकार से आई टू बराबर में क्या हो जाएगा, V upon में are to, I three क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, ठीक है। इन सबकी वैल्यूज इसमें लगा दो, चलो लगाते हैं। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, I is equal to I one की वैल्यू कितनी आई है, V upon में आर वन प्लस में V upon में are two plus में V upon में आर थ्री. अब इस I की जगह मैं क्या लिख सकता हूं बेटा, यहां से देखो, यहां से V upon में R लिख सकता हूं, तो इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, V upon में R। परंतु पैरेलल पढ़ रहे हैं हम तो रेजिस्टेंस भी तो पैरेलल की छोटा p लगा देते हैं, मतलब कैपिटल में लिखा जाएगा लेकिन छोटा सा लिखा जाएगा p। तो अब यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, यहां v v v common ले लूं तो यहां पर v common आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा वन अपॉन में आर वन प्लस में वन अपॉन में are two plus में वन अपॉन में आर थ्री. इस v से ये v cancel कर दूंगा, क्यों, क्योंकि v जो था वो क्या था, सेम था, तो दोनों तरफ आ रहा है तो कट जाएगा। क्लियर हो रही है बात, वीडियो चेक कर लेना, ब्लर तो नहीं हो रही है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन में आर पी बराबर में वन अपॉन में आर वन प्लस में one upon R two plus one upon में आर थ्री. तो ये निकल के आता है बेटा हमारे पास रेजिस्टेंस का पैरेलल के लिए फॉर्मूला। अच्छे से क्लियर हो गया। तो ये दो डेरिवेशन थे। अब इसी वीडियो में बेटा बहुत टाइम है हमारे पास, इसी वीडियो में हम जो है न्यूमेरिकल भी करेंगे ताकि इन फॉर्मूलों का कहां पर यूज किया गया है, ठीक है। ये बेटा एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं जो है आ, हमारा पैरेलल बेस्ड, ठीक है। पैरेलल क्यों कहा मैंने, आपके पास एक सर्किट डायग्राम दे रखा है जिसमें कि करंट निकला हुआ है, डायग्राम आपको गिवन दे रखा है। यहाँ पर I one, I to और I three जा रहा है, आर वन, are to और आर थ्री आपके पास रेजिस्टेंस दे रखे हैं, इनकी वैल्यूज गिवन है। आर वन जो है पांच ओम का है और are to जो है दस ओम का है, आर थ्री जो है थर्टी ओम का है, ठीक है।
पहले वाले पार्ट में कहा गया है current through each resistor, each का मतलब हो गया प्रत्येक के लिए निकालना है, ठीक है। तो ध्यान से देखना बेटा, पहला वाला जो है किस तरह से करेंगे, करंट निकाला गया है are I one, तो I one का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, we upon में आर वन, ठीक है। एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं, आपके पास जो वोल्टेज है वी आपको दे रखा है बेटा ट्वेल्व वोल्ट, ठीक है बेटा। तो I one निकालना पड़ेगा, इसी प्रकार से आई टू निकालना पड़ेगा, इसी प्रकार से I three निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो I one निकालने के लिए क्या करेंगे, V, V की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व अपॉन में फाइव, ठीक है। तो ये कितना आ गया बेटा आपके पास, I one आ गया। आई टू कैसे निकालोगे, V upon में are to, ठीक है। तो V की वैल्यू कितनी है बारह, are to की वैल्यू कितनी है बेटा आपके पास टेन। उसके बाद I three निकाल लो बेटा, तो I three कैसे निकालोगे, V upon में are three, तो V की वैल्यू ट्वेल्व अपॉन में थर्टी। अब पहला वाला क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है, I one, I to और I three की वैल्यू आ चुकी है। मर्जी है आपकी कि आप इसे डिवाइड करके डेसिमल में लिख सकते हो। सेकंड आपसे टोटल करंट निकलवाया गया है इन सर्किट, तो बी पॉइंट कैसे करेंगे, टोटल करंट, टोटल करंट बोले तो आई ना, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, I one plus में आई टू प्लस में, बहुत बढ़िया।
I three.
I one की वैल्यू कितनी आई है ट्वेल्व अपॉन में फाइव, इसकी कितनी आई है ट्वेल्व अपॉन में टेन, इसकी कितनी आई है ट्वेल्व अपॉन में थर्टी। एल सी एम वगैरह ले लेना, कर लेना, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, टोटल करंट आ जाएगा। सी देखते हैं बेटा, सी पार्ट क्या कह रहा है आपसे, टोटल सर्किट रेजिस्टेंस, मतलब आपको रेजिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। तो रेजिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, V upon में आई, और टोटल निकाली जा रही है, ध्यान से सुनना सारे बच्चे, टोटल निकाली जा रही है तो टोटल करंट लिखेंगे यहां पर, और वोल्टेज तो सेम रहता है, तो वोल्टेज कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, और करंट कितनी निकल के आई होगी, मान लो यहां पर एक्स आया है निकलने के बाद, तो यहां पर क्या आ जाएगा एक्स आ जाएगा, और ये क्या हो जाएगी हमारे पास, रेजिस्टेंस हो जाएगी टोटल। क्लियर हो गई, ठीक है। तो ये टॉपिक जो था हमारे पास resistance of a system of resistor, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से इस वीडियो को समझ सकते हैं। यहां तक अगर वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी कर दें। राधे राधे।